तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक हार्ट शेप का एनिवर्सरी केक। ये केक का डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा यूनिक है। इससे पहले इस तरीके का डिज़ाइन मैंने कभी भी आपके साथ शेयर नहीं किया है। तो इस वीडियो को पूरा देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपके साथ बहुत सारा टिप्स एंड ट्रिक्स भी शेयर किया है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर केक का स्पॉन्ज बना लिया है, जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, मॉइस्ट और स्पॉन्जी है। और इस केक का रेसिपी मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर की हुई है। अगर आपने अभी तक मेरी वो वीडियो नहीं देखा है तो मेरे प्रीवियस वीडियो में जाके वो वीडियो आप ज़रूर चेकआउट कर सकते हो। तो स्पॉन्ज को सोक करने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ भी क्रास के साथ पानी और शुगर सिरप यूज़ नहीं किया है। नॉर्मल पानी के साथ आज मैंने स्पॉन्ज को सोक किया है। आप चाहो तो यहाँ पर क्रास भी यूज़ कर सकते हो। तो इस केक का फ्लेवर था बटर स्कॉच, इसका वेट था एक पाउंड, लेकिन इस केक को डेकोरेशन करते करते करीबन डेढ़ पाउंड का हो गया था और इसका प्राइस मैंने फाइव एट्टी लिया है। आप अपने लोकेशन के अकॉर्डिंग प्राइस को कम या ज़्यादा भी ले सकते हो। और एज अ फिलिंग के लिए मैंने यहाँ पर यूज़ किया है बटर स्कॉच क्रास। आप चाहो तो यहाँ पर कैरमल सॉस भी यूज़ कर सकते हो। आप चाहो तो घर पर बना लो या फिर आप मार्केट से भी खरीद सकते हो। अगर आप घर पर बनाना चाहते हो तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो आपके साथ शेयर की हुई है, वहाँ पर मैंने दिखाया है कि बटर स्कॉच क्रास, मतलब क्रास नहीं सॉरी, बटर स्कॉच कैरमल और जो क्रंच है वो आप कैसे इजीली घर पर बना पाओगे, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और बहुत ज़्यादा सामान की भी कोई ज़रूरत नहीं होता है। तो जब मैं पहले पहले केक बनाती थी तब मेरे से बहुत प्रॉब्लम होता था हार्ट शेप केक में। मतलब ऐसा होता कि हार्ट शेप केक को मैं बेक करती थी, अच्छा तो होता था, लेकिन जब मैं आइसिंग करती थी ना तो वो हार्ट शेप अच्छे से दिखाई नहीं देता था। मतलब इतना ज़्यादा मुझे परेशानी होती थी कि मैं आपको बता नहीं सकती। मैंने दस से बारह हार्ट शेप का मोल्ड खरीद लिया था कि भाई कोई भी एक मोल्ड अच्छे से बेक हो और आइसिंग भी ठीक ठाक हो और डिज़ाइन भी सुंदर लगे, लेकिन ऐसा कभी भी नहीं हुआ। ठीक है, तो एकदम लास्ट में मैंने सोचा कि भाई मुझे ही कुछ देसी जुगाड़ करना पड़ेगा। तब मैंने किया किया कि एक बहुत ही शार्प नाइफ लिया और उसके मदद से कुछ इस तरीके का शेप से कट कर लिया। ठीक है, और उसके बाद मैंने आइसिंग किया तो आप देख सकते हो, मतलब जो हार्ट शेप का शेप होता है ना वो बहुत ही क्लियर लगना चाहिए, तभी आपका केक सुंदर लगेगा जैसा कि बेकरी में होता है। और मुझे पता है कि अगर आप बिगिनर्स हो तो आपसे भी ये प्रॉब्लम होता है, लेकिन आप कुछ इस तरीके से केक बनाना, मतलब हार्ट शेप का केक बनाना, तो आप देखना कि आपका जो हार्ट शेप का केक है वो भी बहुत ही बढ़िया बनेगा, बहुत ही अच्छा बनेगा, एकदम बेकरी स्टाइल में जैसा मिलता है हार्ट शेप वैसा ही बन जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इस डिज़ाइन को चेंज किया दो से तीन बार, जैसे कि आप स्क्रीन में देख पाओगे। पहले मैंने कुछ इस तरीके से शेडिंग इफेक्ट बनाने की कोशिश किया, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लगा। फिर से मैंने बनाया, लेकिन ये भी मुझे अच्छा नहीं लगा, तो ये पूरा का पूरा क्रीम मैंने हटा दिया। फिर से मैंने थोड़ा बहुत आइसिंग किया, उसके बाद मैंने फिर से शेडिंग इफेक्ट लाने की कोशिश की, तो शेडिंग इफ़ेक्ट लाने के लिए एकदम लास्ट में मैंने यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक कलर यूज़ किया है ताकि ये केक का लुक अच्छा लगे। अगर आप दो तीन कलर यूज़ करोगे ना तो जो शेडिंग इफ़ेक्ट है ज़्यादातर वो अच्छा नहीं लगता है। एक दो सेट तो ठीक ठाक है, लेकिन एक दो से अगर आप ज़्यादा करने की कोशिश करोगे ना तो जो शेडिंग इफ़ेक्ट है वो एकदम ब्लैकिश टाइप का हो जाएगा, डिज़ाइन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, जैसा कि आज मेरे साथ हुआ था। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पर बनाया है रोजेस, और यहाँ पर मैंने मल्टी कलर का रोजेस बनाया है क्योंकि ये केक जिन्होंने मुझे ऑर्डर किया तो उन्होंने एक प्रेफरेंस पिक भी मुझे भेजा था और उसमें कुछ मल्टी कलर का रोजेस था, तो इसलिए मैंने यहाँ पर मल्टी कलर का रोजेस बनाया है और एक ही साइड में मुझे बनाना है और दूसरे तरफ कुछ और डिज़ाइन बनेगा। और अगर ये सेम डिज़ाइन मुझे मेरे तरीके से बनाना पड़ता तो मैं यहाँ पर मल्टी कलर का रोजेस कभी भी नहीं लगाती, लाइक मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एक कलर का रोजेस लगाती और वो रेड होता, क्योंकि रेड और हार्ट शेप ये दोनों ना बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। तो अपोजिट साइड में मुझे यहाँ पर कुछ डिफरेंट टाइप का फ्लावर्स बनाना पड़ेगा और ये फ्लावर्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सेम रोज़ नोज़ल लिया है और ये रोज़ नोज़ल थोड़ा छोटा साइज का है, कोई भी रोज़ नोज़ल के मदद से आप ये फ्लावर्स बना सकते हो। और ये फ्लावर्स बनाने के बाद मैंने यहाँ पर गोल्डन स्प्रे के मदद से बहुत ही अच्छे से एकदम गोल्डन फ्लावर्स बना दिया है ताकि इस केक का जो लुक है वो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। और नेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिया है एक पाइपिंग बैग को वी शेप में कट करके कुछ इस तरीके से मैंने लीफ बना लिया है। आप चाहो तो यहाँ पर लीफ नोजल भी यूज़ कर सकते हो। और ये केक का लुक बहुत ही अच्छा लग रहा था, लेकिन ये डिज़ाइन अभी भी ख़त्म नहीं हुआ है। तो नेक्स्ट मैंने ये पर ले लिया है एक कपल टैग या फिर टॉपर। ये बहुत ही प्यारा लगता है इस केक में। इस तरीके का डिज़ाइन मैंने ज़्यादातर शेयर नहीं किया है आपके साथ। और मुझे पता है कि आप पूछोगे कि ये टॉपर मैंने कहाँ से लिया है, ये मैंने कहीं से भी नहीं लिया है। ये मैंने प्रिंट आउट कर लिया था और उसके बाद मैंने एकदम कटिंग कर लिया है, बस ऐसे ही मैंने बना लिया था क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था। और यहाँ पर थोड़ा डिज़ाइन मैंने आज चेंज किया है, लाइक ये जो नॉन एडिबल लेस है ये मैं ज़्यादातर नीचे पर लगाती हूँ, लेकिन आज मैंने ऊपर लगाया है। मुझे देखना था कि इस तरीके का डिज़ाइन कैसा लगेगा, आपको कैसा लगा ये डिज़ाइन, मतलब इस तरीके का जो मैंने ऊपर लगाया है ये मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना। और एकदम लास्ट में मैंने यहाँ पर थोड़ा बहुत स्प्रिंकल के मदद से थोड़ा और डेकोरेशंस करने की कोशिश किया है। तो फाइनली मेरा केक का डेकोरेशन बिल्कुल कंप्लीट है। आपको कैसा लगा ये केक का डिज़ाइन ये मुझे कमेंट पे ज़रूर बताना, और अगर पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करके जाना। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियोस में कुछ नए डेकोरेशंस के साथ, कुछ नए रेसिपीज़ के साथ। अभी के लिए बाय बाय।